आप देख रहे हैं Lokseva News, मैं हूं आपके साथ Rajat Tripathi. अक्सर आपने मेरे इंटरव्यू तमाम राजनेताओं के साथ देखे होंगे, केंद्रीय मंत्री के साथ देखे होंगे और अन्य टीवी चैनलों पर आप इंटरव्यू तमाम फिल्मी हस्तियों के भी देखे होंगे। लेकिन कुछ शख्सियत ऐसी होते हैं जो पर्दे के सामने तो नहीं होते, पर वो उनका काम किसी हीरो से कम नहीं होता। वो रियल लाइफ हीरो होते हैं, वो रियल लाइफ की हीरो या हीरोइन नहीं होते। ऐसी ही एक शख्सियत है हमारे साथ मीना चौधरी जी। मेरठ में जन्मी मीना चौधरी जी आज CRPF में बड़े पदों पर हैं। इसके साथ ही वो बाइक स्टंट भी करती हैं और इसके साथ ही वे लिम्का वर्ल्ड बुक ऑफ में अपना जो है नाम भी दर्ज करा चुकी हैं। 2014 में उनको यह सौभाग्य प्राप्त हुआ कि उनका नाम एशिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार लिम्का वर्ल्ड ऑफ बुक में उनका नाम दर्ज हुआ। उनका नाम क्यों दर्ज हुआ वो हम आपको बताते हैं, हालांकि मैम से भी कहानी हम जानेंगे, लेकिन नाम इसलिए दर्ज हुआ क्योंकि उन्होंने एक बाइक स्टंट के दौरान अपने दोनों हाथों में पिस्टल लिया। मतलब आप सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कि उन्होंने बाइक का जो हैंडल है उसको नहीं पकड़ा और दोनों हाथों में पिस्टल लहराते हुए, भारत की शान बढ़ाते हुए उन्होंने लिम्का वर्ल्ड ऑफ बुक में अपना नाम दर्ज कराया। हमारे साथ जुड़ने के लिए मैम बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपका ये सफ़र कैसे शुरू हुआ? क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि पहले महिलाएं पहले सेना में नहीं आती थी, तो आप पैरामिलिट्री के जवान हो, आप कैसे सफ़र शुरू हुआ, किस सन से आपकी शुरुआत हुई, पढ़ाई लिखाई कैसे हुई, या कैसे मन हुआ कि नहीं CRPF में जाना है?
आ, मैं मेरा नाम मीना चौधरी है और मैं मेरठ से बिलोंग करती हूँ, यूपी से।
जी जी
तो मेरा सफ़र काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा है और मैं ट्वेल्थ तक पढ़ाई किया है, ज़्यादा पढ़ नहीं पाई क्योंकि मैंने जल्दी CRPF ज्वाइन कर लिया था।
जी। कौन से ईयर में आपने ज्वाइन किया?
मैंने नाइन्टी फोर में, पच्चीस जुलाई नाइन्टी फोर को मैंने CRPF ज्वाइन कर लिया।
जी।
तो मुझे बहुत अच्छा लगा CRPF.
अच्छा, सौभाग्य देखिए कि 15 जुलाई 1994 मेरा डेट ऑफ बर्थ है, तो मेरे पहले 10 दिन बाद आपने CRPF ज्वाइन कर लिया। ये प्रेरणा कहाँ से मिली आपको?
ये मेरी फ्रेंड्स वगैरह थी जो मुझे मतलब आगे बढ़ाने की कोशिश करती थी। तो मेरी एक फ्रेंड थी वहाँ पर, समीना नाम की, तो उसने बोला था कि मेरे अंकल हैं, रिटायरमेंट है आर्मी से, तो वो CRPF में भर्ती कराने के लिए लड़कियों को ले जा रहे हैं।
जी
तो उसने मुझे भी ऑफ़र दिया कि तुम भी चलो, क्या पता तुम भी भर्ती हो जाओ। तो फिर मैंने भी मतलब उसके साथ जाने का अपना फ़ैसला कर लिया।
जी।
तो हम लोग चलने लगे तो घर वालों से परमिशन की बात आई तो घर वाले तो बिल्कुल एग्री नहीं थे कि तुम CRPF में जाओ, इतनी दूर दूर जंगलों में पता नहीं कहाँ कहाँ ड्यूटीज़ करना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल। जी
तो घर वालों ने तो साफ़ इनकार कर दिया।
जी
लेकिन मेरा जो स्वभाव है ना, वो बचपन से ही थोड़ा ज़िद्दी टाइप की मैं रही हूँ कि मैं जो एक बार ठान लेती तो फिर वो मुझे करना ही है।
जी जी
तो मैंने ठान लिया कि मुझे तो अब CRPF में जाना ही जाना है। हालांकि मैं इतना जानती नहीं थी कि CRPF है क्या चीज़, लेकिन मुझे जाना था तो जाना ही था।
बिल्कुल।
तो फिर मैंने घर वालों की बिना परमिशन के ये कदम उठा लिया अपनी फ्रेंड के साथ।
हाँ।
तो उन्होंने मुझे मेरा ही सारा खर्चा उन्होंने उसी मेरी फ्रेंड ने उठाया, वो उनके अंकल ने उठाया कि मैंने ये भी कहा कि आ, सर अगर मैं भर्ती हो जाती हूँ तो आपका मैं पैसा खुद लौटाऊंगी जो सर्विस के दौरान, और अगर नहीं होती तो घर वाले दे ही देंगे।
जी, जी। जी। जी, अच्छा एक चीज़ ये बताइए कि आपकी पहली पोस्टिंग कहाँ हुई जब आपने 1994 में ज्वाइन किया, उसके बाद आपकी पहली पोस्टिंग कहाँ हुई और कितनी चुनौतियाँ थीं, ये उनके बारे में ज़रा आप हमें बताइए।
हम्म। चुनौतियाँ तो देखो इसमें बहुत सारी होती हैं और पहली पोस्टिंग मेरी बॉम्बे में थी।
जी। जी।
नाइन्टी फोर के बाद नाइन्टी फाइव तक ट्रेनिंग चला, उसके बाद मुझे फ़र्स्ट पोस्टिंग बॉम्बे कर दिया गया।
बॉम्बे, जी।
तो बॉम्बे में फिर मैं गई तो वहाँ पर मुझसे पूछा गया कि आप वहाँ पर परेड में जाना था कुछ लड़कियों को, कुछ लड़कियों को गेम में जाना था। तो हमारा ट्रेनिंग के दौरान ही हमारा बायोडाटा पूरा एक फ़ाइल में मतलब रहता है।
जी।
तो वो उसके, उसमें हमें देख के बोला गया अच्छा तुम गेम करते हो तो तुम गेम में जाओ और कोई मतलब ये परेड में जाना चाहती है तो वो परेड में भेज दिया गया।
बिल्कुल।
तो मुझे 103 बटालियन वजीराबाद दिल्ली में गेम के लिए भेजा गया।
जी। अच्छा ये एक चीज़ ये बताइए, चलिए वो तो आपका सफ़र रहा, शुरुआत हुआ, माँ-बाप के साथ आपको तमाम दोस्तों का भी साथ मिला जिन्होंने आपको CRPF में भर्ती होने के लिए प्रेरित किया, उनके नाम भी आपने बताए।
तो
लेकिन आप बाइक स्टंट करती हैं, बाइक स्टंट की आपकी शुरुआत कैसे हुई? और ये काम इतना आसान तो है नहीं, बुलेट पे बाइक स्टंट करना, मतलब हाथ छोड़ के बाइक चलाना, एक साथ 10-10, 15-15, 20-20 लोगों को एक ही बाइक पर लेके चलना, इसकी शुरुआत कैसे हुई? इस काम को आपको सिखाया किसने या आपको कब लगा कि हाँ आप ये काम भी कर सकती हैं?
ये तो आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मुझसे किया है।
जी।
ये मेरा काफ़ी मतलब मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं एक दिन बाइक तो क्या मतलब बुलेट कैसे चलाऊँगी, मैंने सोचा ही नहीं था।
जी।
तो इसकी शुरुआत काफ़ी बहुत ही मतलब हमारे जो ऑफिसर वगैरह उन्होंने भी हमारी बाइक टीम को खड़ा करने के लिए काफ़ी चुनौतियों का सामना किया है।
जी।
सबसे पहले तो हमारे आईजी सर थे, महेश्वरी सर, तो उन, उन्होंने जब ये डिसीज़न लिया, नीतू मैडम हमारी है, नीतू भट्टाचार्य मैम डीआईजी हैं वो, तो उन्होंने मतलब इस चीज़ का आइडिया दिया था कि लड़कियों को बाइक स्टंट करना चाहिए।
जी। जी। जी, जी। जी।
तो हमारे महेश्वरी सर थे, डी थे मतलब आईजी सर थे उस समय हमारी टीम के, तो उन्होंने काफ़ी मतलब ध्यान दिया है लड़कियों को बाइक स्टंट के बारे में। तो उन्होंने, उनके पास काफ़ी चुनौतियाँ आने लग गई, काफ़ी कॉल्स वगैरह आने लग गए कि आप क्या लड़कियों को बाइक स्टंट करवा रहे हो, लड़कों से करवाओ तो वो कहीं पहुँचेंगे, ये क्या कर पाएंगी लड़कियाँ बाइक स्टंट में।
जी, जी।
तो फिर उन्होंने इस चुनौती को पहले तो उन्होंने ही स्वीकार किया कि मुझे लड़कियों से ही करवाना है।
जी, जी। मतलब पहली चुनौती उन्होंने पार की, उसके बाद अगली चुनौती आपकी थी।
उन्होंने पार की, हाँ। फिर उन्होंने ये टीम के बारे में डिसीज़न लेना शुरू कर दिया।
विभिन्न विभिन्न हमारी जो बटालियन है डिफरेंट जगहों पर है, तो सभी जगहों से सिलेक्शन के लिए लड़कियों को मतलब मैसेज वगैरह जाने लग गए।
जी जी। हम्म।
और फिर मनोज सर हैं हमारे, वो भी डीआईजी सर हैं, मनोज दुबे सर, उन्होंने लड़कियों का सिलेक्शन किया इस टीम के लिए।
जी जी।
अलग अलग बटालियनों से 88 बटालियन हो गया, 135 बटालियन हो गया, आरएफ की टेंथ बटालियन है हमारी, वो सब सभी जगह से लड़कियां आई गई।
जी। जी।
तो लड़कियां कोई तैयार ही नहीं थी, उनको तो खाली गाड़ी का बता के भेज दिया गया।
जी।
तो लड़कियां कोई तैयार ही नहीं थी। जब उन्हें बताया गया कि यहाँ पे स्टंट के लिए बुलाया जा रहा है आप लोगों को, तो एक भी लड़की तैयार नहीं हुई।
जी जी जी।
अरे नहीं, हमारा तो हड्डी पसली टूट जाएगा, हम कैसे बाइक स्टंट करेंगे।
अच्छा। जी।
तो डीआईजी सर भी काफ़ी परेशान हो गए, लेकिन उन्होंने कुछ भी करके लड़कियों को मतलब अ, सिखाया वहीं पर ही, हम एक दूसरे को सिखाया और काफ़ी ऑफिसर्स ने हमारे ध्यान दिया।
जी। हम्म।
उसमें सबसे मेन हमारे जो सर हैं वो है अर्जुन सर हैं, अभी वो टू आई सी सर बन गए हैं।
हम्म। अच्छा।
उनका उमाकांत सर है उनका नाम। वो उन्होंने काफ़ी मतलब उन्होंने तो मतलब हमारी टीम के लिए एक तरीके से खून पसीना बहाया हमको।
हम्म।
अगर शायद वो ना होते तो हमारी टीम खड़ी भी नहीं होती।
तो आपको आप आपको कब लगा कि हाँ मैं ये काम कर सकती हूँ?
तो उन्होंने काफ़ी किया।
जैसे आपके तमाम सर ने तो चुनौतियों को पार किया, तो उन्होंने आपको चुना या आपने स्वयं जाके कहा नहीं मुझे करना है और मैं ये काम कर लूँगी?
हम्म। हाँ, ये मतलब मुझे ये पता नहीं था बटालियन में जब मैसेज दिए जा रहे थे कि बाइक स्टंट करना, तो मैं ऐसी मतलब अपनी ड्यूटीज़ में वो थी, व्यस्त थी, काफ़ी बिज़ी थी।
जी।
तो मैं एक दिन जा रही थी उधर से, तो मैंने सोचा रे रनिंग वगैरह कुछ हो रहा होगा हमारी बटालियन में, क्लियर हमको कुछ पता नहीं था इसके बारे में, और मुझे बाइक चलाना आता भी नहीं था, मैं सिर्फ स्कूटी से ही अपना अप एंड डाउन करती थी।
जी। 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 जी।
तो एक दिन हमारी सी एच एम थे, जो अभी बाइक टीम की सी एच एम रही हैं, वो अनीता है उनका नाम।
जी जी।
तो वो एक दिन जा रही थी, मेरे को देखा उन्होंने रास्ते में, मैं फ़ोटोकॉपी की शॉप पे जा रही थी, तो उन्होंने बोला अरे तुम यहाँ कहाँ घूम रही हो, मेरी बैचमेंट है वो।
जी जी।
तो मैंने बोला मैं तो इधर फ़ोटोकॉपी के लिए आई हूँ। तो उन्होंने बोला अरे तुम बाइक टीम में चलो ना, तुमको तो स्कूटी आता ही है चलाना। तो मैंने कहा अरे यार रनिंग करने कौन जाएगा, मैं तो स्कूटी आता है और गेयर वेयर डाल के गाड़ी कौन चलाएगा, वो सब मैंने सीखा ही नहीं है।
जी।
तो बोले नहीं नहीं तुम चलो मैं तुम्हें सिखाऊंगी। तो फिर वो गई उधर लेके मुझे, उसने मुझे बाइक टीम ज्वाइन कराया और काफ़ी स्टंट वगैरह। फिर मैंने एक ही दिन में गेयर वगैरह डालना सीख के और मैं रेडी हो गई उस चीज़ को करने के लिए।
अच्छा, ऐसा कभी हुआ कि मतलब हड्डी पसली भी कुछ टूटा हो? अक्सर ये होता है।
हाँ, ये <laughs> स्टार्टिंग में तो बहुत ही ज़्यादा मतलब ये हुआ था चोट वगैरह। बाइक जब तक चलाते रहे तब तक तो अच्छा लगा, लेकिन उसके बाद जब बोला कि बाइक पे ये सक्सेस नहीं है, तो हमें बताया गया कि बुलेट पे करना पड़ेगा आप लोगों को, कि बुलेट पे ही होगा ये।
हम्म। हम्म। बहुत टफ है। जी।
तो मेरा बुलेट के नाम से डर लगने लगा, क्योंकि मेरे घर में भी बुलेट है तो उसकी तो आवाज़ से भी मुझे नफ़रत है, तो मैं बैठना भी पसंद नहीं करती थी।
जी।
तो कैसे होगा कैसे होगा, तो मेरे हस्बैंड ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया, वो बुलेट अपनी लेके मैंने कहा यार कल बुलेट आने वाली है तो मैं कैसे करूँगी? तो मुझे इधर जड़ौदा में एक कैंप है सीआरपीएफ कैंप, उसमें मुझे प्रैक्टिस कराने ले गए।
जी जी।
बोला मैं तुम्हें सिखाता हूँ बुलेट कैसे चलाते हैं।
जी।
तो फर्स्ट उन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया कि तुम बुलेट चला सकती हो। उन्होंने एक इवेंट मुझे मतलब कराए, तो वहाँ भी उन्होंने काफ़ी लोग देख रहे थे। बोला तू पागल हो गया है, अपनी मिसेस के हड्डी पसली तुड़वाएगा, ये क्या स्टंट वगैरह करवा रहा है, क्योंकि पहली बार कोई देख रहा था कोई लड़की अकेले प्रैक्टिस कर रही है उधर।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो इस वजह से मुझे <laughs> काफ़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। बटालियन में भी बोला क्या बुढ़ापे में तुम लोग बाइक स्टंट करने जाओगे, हड्डी पसली टूट गई तो जुड़ेगी भी नहीं। मतलब हर किसी का कमेंट्स अलग ही आ रहा था।
हम्म। और ये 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 कब शुरुआत हुई? मतलब अ, ये जैसे आपने उन्नीस सौ चौरानवे में ज्वाइन किया, तो ये आपने बताया कि 2014 के आसपास से शुरुआत हुई, तो 2 नवंबर 2014 को शुरुआत हुई।
हाँ। हाँ, दो नवंबर को।
उसके बाद आप इस काम को इतना तेज़ी से आप सीखती गईं कि आपने गणतंत्र दिवस के समय भी राष्ट्रपति परेड किया राष्ट्रपति के सामने। इसके अलावा जब सीआरपीएफ का फाउंडेशन डे था तो आपने राजनाथ सिंह को आपने सलामी देने का जो टीम था उसका आपने नेतृत्व किया। ये सब सफ़र कैसा रहा?
ये सफ़र मेरे लिए बहुत ही ये अच्छा रहा और ये बहुत ही किस्मत वालों को ये सफ़र करने को मिलता है।
जी।
वो बहुत ही मतलब गौरवान्वित महसूस करते हैं जो।
या किस्मत वाले कहो या जो मेहनत ज़्यादा करता उसको।
हाँ हाँ, या जो मेहनत करेगा वो तो उसका तो है ही है, उसको तो जाना ही है, लेकिन उसको मतलब अपने आप में एक बहुत ही गर्व फील होगा कि मैं एक राजपथ पे चल रहा हूँ और मैं इंडिया गेट है जो हमारा, उसके ऊपर मैं परफॉर्म कर रहा हूँ, तो ये उसके लिए बहुत ही गर्व की बात होगी उतने लोगों के बीच।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म, उतने लोगों के बीच।
तो जब हमारी टीम वहाँ जाकर खड़ी हुई इस परफॉर्म को करने के लिए, उस उस समय हमारे D I D G sir थे त्रिवेदी, त्रिवेदी सर, तो उन्होंने काफ़ी मतलब तैयारी हम लोगों के लिए करवा दी थी।
जी।
और शर्मिला टैगोर जी हैं, वो हमारी चीफ गेस्ट आई थी उस समय हमारे स्टंट को देखने के लिए।
अच्छा अच्छा। जी।
वो मतलब आम आदमी के लिए हम लोगों ने किया था, आम पब्लिक में कि कोई भी मतलब देख सकता है उसके लिए।
आम पब्लिक के लिए देख सकते हैं, बिल्कुल।
तो वो हमने फर्स्ट परफॉर्म किया था इंडिया गेट पे। तो जैसे हम रात का समय था, नाइट नाइट में हमको परफॉर्म देना था, तो नाइट में मतलब हमने कभी ऐसा कभी कहीं दिया नहीं था परफॉर्म, फर्स्ट टाइम था।
जी जी।
तो चारों तरफ लाइट ही लाइटें थी, मीडिया था, हर चीज़ था और हमारे बड़े बड़े ऑफिसर्स थे और वीआईपीज़ थे।
जी। हम्म।
तो मुझे मतलब फर्स्ट मुझे ही चलना था, वीआईपी सैल्यूट मुझे ही देना था।
बिल्कुल।
तो मुझे काफ़ी घबराहट हो रहा था कि मैं कैसे करूँगी इतना सबके सामने, मतलब मैं काफ़ी वो हो रही थी, नर्वस हो रही थी, क्योंकि पहला इवेंट करना, उसके बाद जो करते हैं उसको देख के वो चलते रहते हैं, और जो पहली बार करता है, सबसे आगे करता है, तो उसके लिए बहुत बड़ी चुनौती होती है कि मैं कैसे करूँ।
जी जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मैं मुझे मैंने एक सर को कान में डाला कि सर मुझे काफ़ी घबराहट हो रही है, तो मैं क्या करूँ।
जी।
तो वो एक सर को अपने ऑफिसर को बड़े को बुला के लाए तो बोले ये ख़राब करवाएगी लग रहा है, <laughs> ये बहुत नर्वस हो रही है। तो उन्होंने समझाया, अरे नहीं ये प्रैक्टिस ही है, तुम प्रैक्टिस की तरह करो, इसलिए तुम ये सोच रही हो कि तुम यहाँ पर ख़राब कर दोगी या घबरा रही हो, तुम अपना माइंड में सोचो कि तुम प्रैक्टिस ही कर रही हो। तो फिर मैंने देखा कि वहाँ अमर जवान ज्योति जल रही है, तो मैंने उसी के तरफ देखते हुए, किसी को ना देखते हुए, अमर जवान ज्योति को देखते हुए अपना परफॉर्म बहुत अच्छे से किया।
और
उसके पीछे सभी लोग ने अच्छे से
अमर जवान ज्योति जो है वो हमेशा जलता रहता है, आपको मैं जानकारी दे दूँ। और वो इसलिए जलाया जाता है कि जो देश के लिए जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उनकी याद में उनको नमन करने के लिए वो जलाया ज, जो है हमेशा जलती रहती है वो लौ। और शायद मीना चौधरी मैम ने भी उन जवानों के लिए जलती लौ को देखते हुए अपने मन में ठाना कि मैं भी एक सेना के जवान हूँ और मैं ये काम कर सकती हूँ। लेकिन असली बात ये होती है जब किसी भी मेहनत को अवार्ड मिलता है तब माना जाता है कि हाँ ये चीज़ अब सफलता के दायरे से भी ऊपर है और आपको मिला।
जी।
आपको मिला तब दो हज़ार चौ दो हज़ार चौदह में जा कर के लिम्का वर्ल्ड बुक आप में आपने नाम अपना दर्ज कराया। वो खुशी, वो एहसास, क्योंकि एक ऐसा कीर्तिमान स्थापित करना जिसमें शायद पैसे तो बहुत नहीं मिलते होंगे, लेकिन जो एक शोहरत मिलती है, जो एक नाम मिलता है कि वो आने वाले युगों युगों तक, जब तक मतलब लिम्का वर्ल्ड बुक आप रहेगा, वो आने वाले 100 साल, 200 साल, 500 साल बाद तक वो नाम आपका स्वर्ण अक्षरों में वहाँ लिखा जाएगा, जैसे कि आपके टोपी पे ये CRPF का लिखा गया है।
जी जी। तो जैसे मतलब हमें इस यहाँ तक पहुँचाने में हमारे साथ बहुत से लोग जुड़े हुए हैं जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया।
जी।
मैं अकेले ही शायद नहीं कर पाती इस चीज़ को, क्योंकि मुझे खुद को नहीं पता था कि मैं ये कर सकती हूँ, क्योंकि मैं एक साधारण सिंपल रहने वाली लड़की हूँ।
बिल्कुल।
मुझे किसी चीज़ से कुछ लेना देना नहीं, मैं सिर्फ अपनी ड्यूटीज़ करती हूँ और अपना फैमिली को मैं इन्वॉल्व रहती हूँ।
बिल्कुल।
तो उसी तो इसमें मुझे काफ़ी मेरे जो सहपाठी लोग हैं, जो और भी और भी मेरी बाइक टीम की लड़कियां हैं, उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। उसमें जैसे रीता है, मुमताज़ परवीन है और अनीता छत्री है, अंजलि है, संगीता है, ये कटके लता है।
जी, जी।
इन लोगों ने मतलब मुझे बहुत आगे बढ़ाया, बोला तू कर सकती है। मतलब अगर मेरे अंदर थोड़ा भी डर था तो वो निकाल देती थी कि तू कर सकती है। तो मैंने उन्हीं के वजह से मैं करती चली गई। और हमारे ऑफिसर गुरु हैं हमारे, एक श्यामवीर सर हैं, वो हमें टेक्निकल प्रॉब्लम सिखाते थे कि गाड़ियों में ये तो नहीं है, कुछ ख़राबी तो नहीं है।
जी। बिल्कुल।
वो मतलब हमें कुछ भी करने से पहले काफ़ी चीज़ों को मतलब हाँ बताते थे।
हाँ, मतलब सावधानियाँ बरतने को बताते थे।
और ख़ुद फिटर हो गए हमारे, तो एक एक सर और हैं, एस I sir हैं हमारे, वो भी हमारी टीम के टीम में हमारे ट्रेनर थे। तो उन्होंने भी हमें काफ़ी स्टंटों के नए नए स्टंट करने सिखाए लड़कियों को।
जी।
हमारी अस्सी अस्सी लड़कियां हैं, एक सौ बीस भी रहती हैं। मतलब ड्यूटीज़ जैसे जैसे हमारी वो होती है ना, हमारी CRPF की ड्यूटीज़ ज़्यादा हैं, तो उसमें ये एक्स्ट्रा एक्टिविटी करना एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसमें जो हमारी और लड़कियाँ हैं उनको हमारी तरफ वजह से डबल ड्यूटीज़ करना पड़ता है, क्योंकि हम एक्स्ट्रा एक्टिविटी में चले गए हैं, हम बाइक स्टंट कर रहे हैं, तो उनका भी काफ़ी योगदान है कि उन्होंने हमारी ड्यूटीज़ को संभाला और हमें बाइक स्टंट करने के लिए आगे बढ़ाया कि आप करो, आपकी ड्यूटी हम करेंगे।
बिल्कुल। बहुत बड़ी चुनौती है। जी, जी, जी। हम्म। लिम्का वर्ल्ड बुक में जब आपका नाम दर्ज हुआ, कुछ एहसास था कि आपने एक नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया है?
नहीं, <laughs> ऐसा तो मतलब मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं कभी लिम्का बुक अवार्ड ले पाऊँगी।
जी।
और मतलब मुझे बचपन से काफ़ी मतलब ऐसी एक्टिविटी करना बहुत पसंद था कि मैं लड़कियों के कभी गेम कभी किए ही नहीं थे, जो भी गेम भी मैं लड़कों वाले ही पसंद करती थी। तो मुझे ये सब अलग-अलग ये सब करना, एक्टिविटी करना तो मुझे बचपन से काफ़ी पसंद था।
जी। हम्म।
तो उसमें अगर मुझे अवार्ड मिल रहा तो मुझे इससे बड़ी गर्व की बात क्या होगी कि मैं जिस चीज़ को पसंद करती हूँ और मैं उसमें आगे बढ़ी हूँ।
उसमें सबसे बड़ा सम्मान, बिल्कुल।
तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा जब मुझे ये लिम्का बुक अवार्ड दिया गया।
हम्म।
हमारे CRPF के मेले में हमारे जो होम मिनिस्टर सर थे, उनके गृह मंत्री जी, उनकी मिसेज आई थी और डीजी सर की मिसेज आई थी, तो उनके द्वारा
जी, जी। डीजी कौन थे उस समय?
उस समय डीजी वही दिलीप त्रिवेदी सर थे, तो उनकी मिसेज वगैरह हमें अवार्ड देने के लिए आई थी सर।
दिलीप त्रिवेदी जी। जी। जी, जी, सभी लोगों ने आपको पुरस्कृत किया और ये बहुत बड़ी बात है।
हाँ।
चलिए, ये तो आपके सफलता की कहानियाँ रहीं। अक्सर लोग जो इंटरव्यू बाकी लोग करते हैं, वो अभिनेता हों या क्रिकेटर हों, उनसे पूछते हैं उनका पारिवारिक जीवन कैसा है, क्योंकि उनके पास तो बेशुमार दौलत होता है।
हम्म।
अक्सर CRPF jawan हुए, उनके पास शायद दौलत की कमी भी होती है, पैसे उतने नहीं मिलते जितना उनका काम होता है। आपके परिवार में कौन-कौन है? आपके म, पिताजी क्या करते थे, माताजी क्या करती थीं, और अभी आपके परिवार का सिचुएशन क्या है?
आ, मैं मतलब मैं यूपी से बिलोंग करती हूँ जैसा कि मैंने बताया, और उसमें मेरे मम्मी पापा थे जो अभी फ़िलहाल इस दुनिया में नहीं हैं, तो वो उनके लिए मुझे काफ़ी अफ़सोस रहेगा कि वो मेरा ये अवार्ड देख नहीं पाए।
जी, मेरठ। जी। सफलता नहीं देख पाए।
तो मतलब उनकी वजह से मैं काफ़ी दुख महसूस करती हूँ, लेकिन इस बात की भी मैं खुशी है कि शायद वो मुझे ऊपर से आशीर्वाद दे रहे हों कि तुम, हम भले ही तुम्हारे साथ ना हो, लेकिन हम तुमको आशीर्वाद दे रहे हैं ऊपर से।
चलिए, माफ़ करिएगा, क्या कर सकते हैं इस मामले में। अ, अभी क्या मतलब अभी घर में तो और भी लोग होंगे जैसे अ,
हाँ, मतलब अभी मेरे पांच भाई हैं और इनमें से एक एक्सपायर हो गए हैं और एक मेरी सिस्टर थी वो भी एक्सपायर हो गई हैं, और मेरा एक बेटा है जो ग्रेजुएशन कर रहा है और वो अभी वाइल्ड फोटोग्राफी का उसने कोर्स ज्वाइन किया है।
अच्छा। जी। चलिए हम शुभकामना देते हैं कि वो आगे बढ़े।
हम्म हाँ।
जी। और पति आपके?
हाँ, मेरे हस्बैंड है वो राकेश कुमार है उनका नाम है, तो वो जम्मू 129 बटालियन में अभी उनकी पोस्टिंग है, वो वहीं पर जी, वो भी वहीं जॉब करते हैं।
क्या वो भी CRPF में है?
<laughs> उन्होंने मुझे काफ़ी आगे बढ़ाया।
ये ये परिवार आप देखिए, कई लोग अपने आप को देशभक्त साबित करने में लगे रहते हैं, लेकिन असली देशभक्ति ये होता है कि जहाँ पति पत्नी दोनों, कोई जम्मू में है, कोई दिल्ली में है, कभी कोई और कहीं छत्तीसगढ़ के जंगलों में, और दोनों लोग देश की सेवा में लगातार अपना योगदान देते रहें। ये बहुत बड़ी बात है। अक्सर उन तथाकथित देशभक्तों को सोचना चाहिए कि उनकी देशभक्ति कहाँ तक सही है। एक और चीज़ है, जैसे आप लोगों का तो जीवन गोली बंदूक, बाइक स्टंट, इन सब में लगा रहता है। कभी मनोरंजन वगैरह के लिए या कभी लगता है कि आज ज़्यादा दिमाग टेंशन में है, नहीं काम, आप लोग तो ऐसा भी है ना कि अगर काम ना करना चाहो तब भी करना पड़ेगा, ऊपर बॉस का आदेश है।
हाँ हाँ, सही बात है।
जी।
एन्जॉय का अगर मन होता है तो मेरी फैमिली के साथ मैं काफ़ी एन्जॉय करती हूँ। मेरा बेटा है वो काफ़ी मुझे हंसाता रहता है और मेरी फ्रेंड आ जाती है, मेरी एक फ्रेंड और पड़ोस में रहती है नीतू, और मेरी मुमताज़ परवीन है, ये काफ़ी मतलब मेरे को हंसाने का <laughs> प्रयास करती है।
हाँ
अगर मैं कभी घर वालों की वजह से, जैसे मेरे मम्मी पापा नहीं हैं तो मैं काफ़ी अपने आप को अकेला महसूस करती हूँ, तो ये लोग मेरे को कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होने देती हैं, ना माँ बाप की ना भाई बहन की, हमेशा मेरा साथ देती हैं हर चीज़ में।
बिल्कुल। चलिए, ये आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। उम्मीद है जो हमारे दर्शक भी देखेंगे उन्हें भी अच्छा लगेगा। ये शुभकामना हम आप लोगों को देते हैं कि आप लोग भी अपने जीवन में अच्छा कार्य करिए, लेकिन ये संदेश, ये इंटरव्यू यह देता है कि हमारे देश में ऐसे तमाम लोग हैं जो छोटी-छोटी जगहों पर रह के देश के लिए इतना बड़ा कार्य कर रहे हैं कि शायद वो दिल्ली के राजपथ पर बैठा या राष्ट्रपति भवन में बैठे अधिकारी हों, कर्मचारी हों, नेता हों, वो इन चीज़ों को नहीं सोच सकते। और आप लोग भी, एक निवेदन है कि जब भी किसी वर्दी वाले को आप देखें, जब भी किसी सेना के जवान को देखें, तो अपने सर को और अपनी नज़र को झुका के उन्हें एक सैल्यूट दें और जय हिंद बोलें। उन्हें आपसे इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। अपने देश के जवानों का सम्मान करिए और अपने देश के बारे में सकारात्मक सोच रखिए और विश्वास करिए ये नया भारत बनेगा, ये विश्वगुरु भारत बनेगा। फिलहाल के लिए इतना ही।